हाँ जी, hello, good afternoon Indu, Abhinav, Kanika, जल्दी से ज, सभी लोग ज्वाइन कर लो। जो लोग ज्वाइन कर चुके हैं एक काम कर दो यार, इस सेशन को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ताकि वो लोग भी इस सेशन से जुड़ जाएं और पीजीटी हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हम डिस्कस करें। देखो ये ये जो एमसीक्यूज हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में, ये मोस्टली ग्रीक और रोमन सभ्यता से हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है वर्ल्ड सिविलाइजेशंस का, जिससे आज हम एमसीक्यूज डिस्कस कर रहे हैं। अभी मैं अगले हफ्ते में भी वर्ल्ड सिविलाइजेशंस के टॉपिक पर ही रहूंगा और वर्ल्ड सिविलाइजेशंस के डिफरेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीक में भी। नेक्स्ट मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे दोबारा से मेरी क्लास होगी और फिर से आप वो सेशन जो है वो अटेंड कर पाओगे। ठीक है जी, चलो अभी ना वो बहुत एक एक मैं आपको एक बात बताता हूँ, जिनको ये बहम है ना पिछले साल का पेपर या प्रीवियस ईयर के पेपर के जैसा पेपर आने वाला है, नहीं आने वाला। समय हो गया, तीन चार साल से तो ज्यादा हो ही चुका है आखिरी पेपर हुए। अब जो आखिरी पेपर हुआ है उस समय जो लेवल था वो इस बार नहीं पूछा जाएगा, लेवल बदला जाएगा। सवाल एक तो सिलेबस बदला है तो वो उसमें से कोशिश भी मत करो कि बहुत ज्यादा उसको रिलीजियसली फॉलो करो। जब सिलेबस सेम रहता है, पैटर्न सेम रहता है, तब तो बहुत चांसेस होते हैं कि आप पुराने सिलेबस को फॉलो कर लो। आप नए, आपको देखो एक तो होलिस्टिक अप्रोच रखनी पड़ेगी, पहली बार तैयार रहना पड़ेगा, नए तरीके से सवाल पूछे जाए तो भी आपको उनको जो है वो टैकल करना पड़ेगा। कहीं आप ये सोच के बैठे रहो कि इस तरीके से पूछे जाते हैं, भाई एक पेपर पांच साल पहले हुआ, एक उसके पास उससे चार साल पहले हुआ, तो फिर तो आप तो ऐसे रह जाओगे, बैठ जाओगे हाथ हाथ पे हाथ धर के कि अब तो इन्होंने लेवल बदल दिया, अब हम इनसे अब हमसे ये पेपर सॉल्व नहीं हो रहा। तो इसीलिए हमने अपनी टेस्ट सीरीज में भी ऐसे क्वेश्चन डाले थे जिसमें लेवल इंक्रीज किया गया। तो बच्चे ये सोच के बैठे नहीं जी बिल्कुल वैसे का वैसा डिट्टो हमको पेपर आ जाएगा, वही लेवल आने वाला है, तो भूल जाओ। सिर्फ पीजीटी नहीं, बहुत सारे पेपर जो हिमाचल गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए सब में लेवल इंक्रीज हुआ। आप कैसे उम्मीद कर सकते हो कि 2024 में जब पेपर लिया जाएगा तो वही लेवल होगा? 2008 में जैसा पेपर होता था, 15-16 में होता था, उसके बाद 2019 में जैसा पेपर होता था वैसे ही आएगा। चार साल पांच साल के बाद जब पेपर लिया जाएगा तो पेपर का लेवल इंक्रीज होगा। आपको उसके लिए तैयार रहना है हर हालत में, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, कभी भी ये सोच के चलो ना कि भाई पिछले ये और टेन ईयर पेपर की तरह कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता नहीं है। टेन ईयर पेपर कर लिए जी उसमें से कुछ ना कुछ आ जाएगा, वो नहीं होता, ठीक है। वो सिर्फ पैटर्न पर पता करने के लिए होता है। और अगर वो रेगुलर हो रहा हो एग्जाम, हर साल हो रहा हो, फिर आप उसको पैटर्न को कॉपी कर सकते हो। अब की बार तो ये हो भी इतने समय के बाद रहा है, तो आप कैसे पैटर्न कॉपी करोगे? बिल्कुल गलती है अगर आप ये सोच सोच रहे हो कि उसी पैटर्न पे पेपर आएगा और वो भी सिलेबस चेंज के साथ, तो बिल्कुल भी ऐसा चांस नहीं है, ठीक है। चलो हम शिक्षक हैं, हम इतने सालों से इतने सारे पेपर्स को ऑब्जर्व कर रहे हैं, हमें पता है कि क्या पैटर्न बदलाव हो रहा है, लेकिन आप लोग जो है वो लकीर के फकीर बनना चाहते हो तो मेरी क्या गलती है। फिर फिर बाद में मत कहना कि भाई सर आपने तो बताया नहीं, ठीक है। तो हमने बताया था, चेताया था आपको नए पैटर्न और हर नए जो तरीके के क्वेश्चन जो पूछे जा सकते हैं उसके लिए तैयार करके अपने आप को जाना है। चलो पहला सवाल ये लो आपके लिए, ये रहा। Who is considered as the father of history? इतिहास का जनक किसे माना जाता है? होमर को, शी हुआंगडी को, हेरोडोटस को या अकीलिस को? आसान सा सवाल है, पीजीटी हिस्ट्री इतिहास के जो जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको ये पता ही होना चाहिए, ठीक है। चलो चलो देखिए आंसर इज, चलो बिल्कुल ठीक, हेरोडोटस इसका सही उत्तर है, ठीक है। हेरोडोटस को फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। चलो अगला सवाल देखो, Minoan civilization belong to which Greek city? Minoan सभ्यता ग्रीस के कि, किस शहर से ताल्लुक रखती थी? अभी एक मैप भी दिखाऊंगा, मैप के जरिए पहली दो सभ्यताएं आपको क्लियर हो जाएंगी, जो ग्रीस की पहली दो सभ्यताएं थी कहां बसी थी वो सब भी आपको अभी मैप के जरिए पता लग जाएगा, ठीक है। तो क्रेटे, स्पार्टा, एथेंस या उर, ठीक है, आपको यह बताना है क्रेते, स्पार्टा, एथेंस या उर, मिनोअन सभ्यता किस ग्रीक शहर से संबंधित थी? अच्छा चलो, कुछ लोग बोल रहे हैं सी, कुछ लोग बोल रहे हैं ए। मुझे पता है बहुत सारे लोग एथेंस मार्क करेंगे, लेकिन आंसर क्रेटे है। मिनोअन सभ्यता, देखो एक बात बता दूं, पहली सभ्यता जो ग्रीस की थी वो इस द्वीप से ताल्लुक रखती थी। ये मेनलैंड ग्रीस है, यूरोप का एक हिस्सा, इसके बिल्कुल दक्षिण में भूमध्य सागर यानी मेडिटेरेनियन सी में एक द्वीप है जिसको क्रेटे कहा जाता है। यहां पे सबसे पहली सभ्यता बसी थी जिसे मिनोअन कहते हैं। और इसके उत्तर में मेनलैंड ग्रीस में एक और सभ्यता थी माइसीनियन। माई पहली सभ्यता थी मिनोअन, दूसरी थी माइसीनियन, ठीक है। तो पहली थी मिनोअन जो इस द्वीप से शुरू हुई थी, और यहां शुरू हुई थी माइसीनिया, एक शहर था ग्रीस का, वहां से माइसीनियन सभ्यता। तो पहली मिनोअन, दूसरी माइसीनियन, तो ये ध्यान रखना। और क्रेटे वो शहर था जहां से ये शुरू हुई थी मिनोअन सभ्यता, ठीक है। चलो अगला सवाल, In which of these below given Greek city first democratic government was established? इनमें से किस किस ग्रीक शहर में पहली लोकतांत्रिक सरकार स्थापित की गई थी? स्पार्टा, एथेंस, कॉरिंथ या आर्गोस? जल्दी से बताओ। स्पार्टा, एथेंस, कॉरिंथ या आर्गोस, इसमें से किस शहर में लोकतांत्रिक सरकार स्थापित की गई थी पहली बार?
हम्म तो उत्तर उत्तर है, अब क्यों नहीं बोल रहे भाई? एथेंस। एथेंस बोलो ना अब, एथेंस। देखो, दो बड़े शहर उभरे थे, एथेंस और स्पार्टा। दोनों में काफी लंबे समय तक प्रतिस्पर्धा चली। एथेंस बड़ा शहर था, एथेंस वासी ज्यादा थे संख्या में और एजुकेशन वहां पे अच्छी थी, खाने पीने का स्तर अच्छा था। लेकिन स्पार्टा जो देश या शहर था ग्रीस का, वो धीरे धीरे इतना ताकतवर हुआ, वो अपने लड़ाकूपन के लिए जाने जाते थे, वो युद्ध में अपनी काबिलियत के लिए जाने जाते थे। आपने एक मूवी देखी होगी 300 स्पार्टन्स पे बनी हुई, तो वो स्पार्टा के लोग जो बहादुर थे, किसी चीज से डरते नहीं थे, लेकिन व्यवस्था के मामले में एथेंस वासियों से कहीं पीछे थे। आखिरकार वैसे स्पार्टन्स ने एथेंस पे कब्जा किया, लेकिन एथेंस को यह माना जाता था कि एथेंस एक डरपोकों का शहर है, लेकिन एथेंस में व्यवस्था जरूर थी, ठीक है। और एथेंस में ही पहली डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट भी स्थापित की गई थी, तो एथेंस इसका सही उत्तर है। What is the Greek word for city state? नगर राज्य के लिए यूनानी शब्द क्या है? हॉपलाइट, पोलिस, अगोरा या पार्थेनॉन? होपलाइट, पुलिस, अगोरा या पार्थेनॉन? ठीक है, तो सिटी स्टेट या नगर राज्य के लिए ग्रीक शब्द, यूनानी शब्द क्या है, जल्दी से बताओ। ठीक है, मैं इसके साथ एक शब्द और बताऊंगा फ्री आपको, पहले ये बता दे, इसका आंसर बताओ जो लोग बता रहे हो। ठीक है, पुलिस, पुलिस शब्द का मतलब है नगर राज्य, सिटी स्टेट। ठीक है, जो शहर और उसके आसपास ही एक पूरा राज्य बस जाए या पूरा एम्पायर बस जाए तो वो सिटी स्टेट। जैसे एथेंस, स्पार्टा, वो एक शहर के आसपास ही पूरे जो है वहां पर एक पूरी जो लोगों की बसावट बस गई। तो ऐसे बहुत सारे राज्य थे ग्रीस की पहचान, वहां पे हर जो शहर था उसके आसपास जो एक बसावट बस जाती थी, तो वो सिटी स्टेट्स कहलाते थे। अब पुलिस, अब जो किला होता था, मुख्य किला जो सिटी फोर्ट्रेस था, उसे एक्रोपोलिस कहते थे। तो शहर को, नगर राज्य को तो क्या कहते थे, पुलिस। और जो वहां पे जो जो जहां से व्यवस्था चलती थी, जहां शायद जो है सरकार जहां से चलती थी और एक छोटा किला हुआ करता था, वो जगह कहलाती थी एक्रोपोलिस। तो ये शब्द ध्यान रखना, एक्रोपोलिस। ठीक है, तो नगर की व्यवस्था जहां से चलती थी वो छोटा किला, स्मॉल फोर्ट्रेस क्या कहलाता था, एक्रोपोलिस। ठीक है, अगला सवाल, अगला सवाल थोड़ा सा पेचीदा है। प्राचीन रोम में, ठीक है, प्राचीन रोम शहर की स्थापना जब हुई तो इटालियन प्रायद्वीप या इतालवी प्रायद्वीप कहां, किन लोगों के द्वारा बसाया, बसा हुआ था? तो आपको यह बताना है, when ancient Rome city was founded, Italian peninsula was inhabited by, उस समय इटालियन प्रायद्वीप में कौन लोग रहते थे? पहला एट्रुस्कन्स उत्तर में, ग्रीक्स मध्य में और लैटिन दक्षिण में। दूसरे में एट्रुस्कन्स उत्तर में, लैटिन मध्य में और ग्रीक दक्षिण में। एट्रुस्कन दक्षिण में, लैटिन मध्य में और ग्रीक उत्तर में। एट्रुस्कन उत्तर और दक्षिण में, लैटिन मध्य में। जल्दी से बताओ, जिन लोगों ने पढ़ा है कि रोम शहर कैसे बसा था वो लोग बता पाएंगे। जिन लोगों ने मेरी क्लासेस लगाई हैं वो तो आसानी से बता देंगे, जिन लोगों ने नहीं लगाई वो कंफ्यूज होंगे। चलो देखो मैं बताता हूं, ये देखो आंसर देखो, ये इटालियन प्रायद्वीप है, ठीक है। इसके उत्तर में एट्रुस्कन्स बसे हुए थे इस पीले वाले भाग में, इधर बीच वाले भाग में लैटिन बसे हुए थे और इस दक्षिण भाग में ग्रीक बसे हुए थे। तो उत्तर में कौन हो गए? एट्रुस्कन, मध्य में लैटिन और दक्षिण में ग्रीक, ठीक है। तो रोम शहर से हम अपनी कहानी शुरू करते हैं, जहां टाइबर नदी के आसपास एक रोमुलस नाम के राजा ने रोम शहर की स्थापना की थी। उनके उत्तर में बसे एट्रुस्कन, उनके दक्षिण में बसे ग्रीक, वो खुद लैटिन, ठीक है। तो ये था इसका उत्तर बी, ठीक है, बी हो गया इसका उत्तर। उत्तर में एट्रुस्कन, केंद्र में लैटिन और दक्षिण में यूनानी, ठीक है जी। चलो बी होगा आंसर सुमन, ठीक है। चलो अगले पे चलते हैं। Which of the following statement describe the dark ages of Greece? इसमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है ग्रीस की जो है वो अंधकार युग का वर्णन करता है? पहला, they occurred after the fall of Mycenaean civilization, ये हुआ था माइसीनियन सभ्यता के पतन के बाद, ठीक है। दूसरा, there was a significant decline in population, जनसंख्या में उल्लेखनीय गिरावट आई थी। तीसरा, there was a significant decline in food production, खाद्य उत्पाद में उल्लेखनीय गिरावट थी। और चौथा ऑप्शन है सभी के सभी, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो डार्क एजेस के लिए कौन सी, कौन सा कथन उपयुक्त है, आपको यह बताना है। अंधकार युग का जो था ग्रीस का, उसके लिए सबसे उपयुक्त स्टेटमेंट कौन सी है?
चलो बिल्कुल सही। अंधकार युग, पहली बात तो बता दूं, सबसे पहली सभ्यता जो बची थी ग्रीस में वो पहले थी मिनोअन, फिर माइसीनियन, और उसके बाद कुछ समय ऐसा रहा जब खाने पीने की समस्या रही, जब जो लोगों की जनसंख्या थी वो कम हुई और ना ही कोई लेखनी लिखी गई। तो इस इस पूरे काल को कहा जाता है अंधकार युग, जो उसके बाद आया। माइसीनियन सभ्यता के बाद वाले काल को कहते हैं अंधकार युग। तो इसीलिए ये सभी की सभी स्टेटमेंट्स जो है वो इसमें ठीक है, ठीक है, ये सभी ऊपर दी गई स्टेटमेंट ठीक है। माइसीनियन सभ्यता के बाद का जो समय है वो, और इस समय पे जनसंख्या कम हुई, उस समय पे खाने पीने की भी कमी हुई थी वहां पर, ठीक है। चलो अगला, पैक्स रोमाना किसे कहा जाता है? ठीक है, strong Roman administration order and general lack of warfare in imperial territory, second treaties between Roman co-emperors in east and west, Roman barbarian agreements for settlement in return to military service, church corporate status in Rome. ठीक है, अब ये देखो हिंदी में भी देख लो, जो लोग अभी चिल्लाने वाले हैं कि सर हिंदी में नहीं है, तो ये देख लो। पैक्स रोमाना को संदर्भित क्या करता है? मजबूत रोमन प्रशासन व्यवस्था और शाही क्षेत्र में युद्ध की सम, सामान्य कमी, पूर्व और पश्चिम में रोमन सह सम्राटों के बीच संधियां, सैन्य सेवा के बदले में निपटान के लिए रोमन बारबेरियन समझौते, रोम में चर्च की कॉरपोरेट स्थिति। ठीक है, पैक्स रोमाना किसे कहते हैं? अच्छा सुरेश, डाल दी है हमने, कोई पोर्टल पे तो डाल दी गई है, मैं देख लूंगा, यहां पर भी डलवा देंगे। ठीक है, देखो हिंदी वाले यहां से देखो सवाल और इंग्लिश वाले यहां से। चलो देखो मैं बता देता हूं पैक्स रोमाना किसे कहते हैं। पैक्स रोमाना, जब एक रोमन इतिहास को ना तीन हिस्सों में बांटा जा सकता है। एक हिस्सा है जब रोम बसा पहले, फिर रोम में रिपब्लिकन सिस्टम आया जब लो, लोकतांत्रिक तरीके से एक तरीके से लोग चुनने लग गए अपने रिप्रेजेंटेटिव। फिर रोमन साम्राज्य का समय आता है। जब रोमन साम्राज्य बसा था तो शुरुआती कुछ समय पैक्स रोमाना का था, जब एक बढ़िया प्रशासनिक व्यवस्था स्थापित की गई, स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेशन, और युद्ध को रोकने के लिए, वॉरफेयर को रोकने के लिए समझौता हुआ कि युद्ध नहीं चलेगा। काफी लंबे समय तक रोम में युद्ध चला था, तो पैक्स रोमाना वो शांति का दौर था जब पहले दो शताब्दियों तक, दो सेंचुरीज तक कोई युद्ध नहीं हुआ और प्रशासन व्यवस्था बहुत कामकाज सब तरीके से सुचारू रूप से चला था। तो strong administration, order, lack of warfare in imperial territory, मतलब एम्पायर के राज्य में युद्ध नहीं हुआ, ठीक है, तो समझौता था, तो इसको कहते हैं ए पैक्स रोमाना, ठीक है जी। तो strong administration, order, general lack of warfare imperial territory में पैक्स रोमाना कहलाता है। ये देखो, पैक्स रोमाना एक वो अवधि थी जो 27 बीसी से शुरू हुई, जब राजा अगस्टस ने राज शुरू किया था, और तकरीबन उस उनके बाद से, उनकी मृत्यु के बाद भी अगले 200 साल तक, पहली शताब्दी और दूसरी शताब्दी, ये पूरा लंबा चलता रहा अवधि जिसमें रोम के अंदर शांति रही और कोई भी युद्ध नहीं हुआ, ठीक है। तो वो है इसके, इसका उत्तर आ जाता फिर हमारा क्या कि पैक्स रोमाना वो काल है जिस समय पर रोम में शांति रही, ठीक है। अगला सवाल, What was the major religion that originated in Rome? Rome में कौन सा मुख्य धर्म जो है वो ओरिजिनेट हुआ? हिंदू धर्म, ईसाई धर्म, बौद्ध धर्म या यहूदी धर्म? ये तो बताना थोड़ा आसान है, ये तो आसान सवाल हो गया है ना, पर कुछ लोग इसमें भी गलती कर सकते हैं। जल्दी से बताओ, रोम से क्या आंसर दिया? मुझे दिख, या तो मुझे दिखाई नहीं दे रहा है या मुझे गलत दिखाई दे रहा है। आप क्या आंसर कर रहे हो? चलो आंसर करो भाई, कौन सा मुख्य धर्म था जो रोम से शुरू हुआ? हम्म, चलो तो यहां पर है क्रिश्चियनिटी, ईसाई धर्म था जो रोम से ओरिजिनेट हुआ। तो जो इसमें बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, यूरोप में पूरा फिर ईसाई धर्म ही फैला, तो इसीलिए ईसाई धर्म। Who was the opponents of Romans in Punic Wars? तो प्यूनिक युद्धों में रोमन्स के विरोधी या रोमनों के विरोधी कौन थे? ग्रीक, कार्थेजियन, ठीक है, कार्थेजियन या एट्रुस्कन या फिर इजिप्शियन, कौन थे इनके विरोधी प्यूनिक युद्धों में?
रोमन्स के विरोधी कौन थे प्यूनिक युद्धों में, जल्दी से बताओ। फिर क्या चैट नहीं चल रहा है, मुझे आंसर्स क्यों नहीं दिख रहे आपके? हम्म, अब आया, ठीक ठीक है। बी और डी में कंफ्यूज्ड, बी बी बी, चलो बिल्कुल सही। जिन लोगों ने आंसर किया कार्थेनियन, रोमन्स और कार्थेनियंस के बीच में युद्ध हुआ था। अब एक बार पहले इस सवाल का भी जवाब दे देना, फिर मैं दोनों का एक्सप्लेनेशन दूंगा। देखो इस सवाल का और इस सवाल का, वैसे इसका आंसर क्या है? कार्थेनियन। एक बार इसका भी जवाब दे दो, फिर दोनों का एक्सप्लेनेशन साथ में करते हैं, क्योंकि दोनों का जुड़ा हुआ है, सेम एक्सप्लेनेशन है। Which land Romans were able to control after first Punic War? पहले प्यूनिक युद्ध के बाद रोमन्स कौन सी जमीन पर कब्जा कर पाए थे? स्पेन, ग्रीस, इंडिया या सिसिली? ठीक है, पहले प्यूनिक युद्ध के बाद रोमन्स किस जमीन पर कब्जा कर पाए थे? स्पेन, ग्रीस, इंडिया या सिसिली? ठीक है, अच्छा ग्रीस बोल रहे हो, सिसिली। चलो आंसर देखते हैं। ये देखो, ये है इटालियन प्रायद्वीप, यहां पर रोमन साम्राज्य फैला हुआ था। ये भूमध्य सागर है बीच में जो नीला आप देख रहे हो पूरा मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी के दूसरी तरफ जो फैला हुआ साम्राज्य था तट के साथ साथ, ये क्या था? ये कार्थेजियन साम्राज्य था। कार्थेजियन साम्राज्य यहां तक और सिसिली के द्वीप पर भी। ये युद्ध हुआ था इस सिसिली के द्वीप को लेके। इस पर आखिरकार कब्जा कर लिया इस युद्ध के बाद किसने? रोमन्स ने। रोमन रिपब्लिक्स ने बाद में जाकर इस पर कब्जा कर लिया और ये उनका प्राइज था बेसिकली जो हरा के उन्होंने जीता था सिसिली का द्वीप। तो सिसिली का द्वीप था जिसके लिए लड़ाई हुई थी कार्थेजियन और और रोमन्स की। इन दोनों के बीच में तीन युद्ध हुए थे, कुल कुल तीन युद्ध हुए थे। पहला प्यूनिक युद्ध, दूसरा प्यूनिक युद्ध और तीसरा प्यूनिक युद्ध। तो जो पहला युद्ध था उसके अंत में इस इलाके को कार्थेनियन से छीन लिया था किसने? रोमन्स ने। और ये क्या कहलाता है? सिसिली। तो यही मैंने आपको बताया, कार्थेजियंस के खिलाफ प्यूनिक युद्ध हुए थे और दूसरा सिसिली जो था वो जगह थी जिसको छीना था उन्होंने। ठीक है, चलो आगे। Imperial period in Roman history starts from, Roman इतिहास में इंपीरियल पीरियड कब शुरू होता है? रोमन इतिहास में शाही काल कब से शुरू होता है? सात सौ तिरपन ईसा पूर्व से, पांच सौ नौ ईसा पूर्व से, सत्ताईस ईसा पूर्व से और चार सौ छिहत्तर ईस्वी से। ये चारों रोमन इतिहास की महत्वपूर्ण तारीखें। अभी एक मैप, एक एक पूरा टेबल दिखाऊंगा, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, ये चारों तारीखें रोमन इतिहास की बहुत महत्वपूर्ण तारीखें हैं। अभी आपको दिखाऊंगा टेबल।
अच्छा सी, कुछ बच्चों ने सी आंसर किया है। देखें आंसर देखो, ये देखो, रोमन इतिहास में सबसे पहले मोनार्की सिस्टम है, जब बिल्कुल राजा अपनी राजशाही चलाता था, तो वो सिस्टम सात सौ तिरपन ईसा पूर्व में शुरू हुआ था, 753 में, 509 ईसा पूर्व में खत्म हुआ। फिर उसके बाद रिपब्लिकन सिस्टम आया, जब लोग मिलजुल के अपना प्रतिनिधि चुनते थे 509 ईसा पूर्व में, और वो 27 ईसा पूर्व में खत्म हुआ। फिर एम्पायर की, ठीक है, फिर शाही व्यवस्था फिर शुरू हुई 27 ईसा पूर्व में, जब राजा ऑगस्टस जो है वो गद्दी पे बैठते हैं, और उसके बाद चार सौ छिहत्तर एडी तक ये चलता है, चार सौ छिहत्तर ईस्वी तक, ठीक है। तो 27 बीसी या 27 ईसा पूर्व वो तारीख है जब रोमन एम्पायर शुरू हुआ, ठीक है। तो एक बात ध्यान रखना, सबसे पहले मोनार्की जो ये चलती थी, मोनार्की व्यवस्था जिसमें सिर्फ एक ही राजा जो है सारे उसी का राज चलता था, वो बिना किसी से पूछे सिर्फ अपनी मर्जी से राज करता था। फिर रिपब्लिकन सिस्टम जहां लोग मिलजुल के, और फिर राजशाही, आप, आप इंपीरियल सिस्टम कह लो, ये सिस्टम बाद में आया जब इसमें फिर राजा तो होने लगे, लेकिन राजा अपने सलाहकारों के साथ मिलके जो है वो कोई भी फैसला करता था इसमें, ठीक है। तो ये तीन अलग अलग काल माने जाते हैं, मोनार्की, रिपब्लिकन और इंपीरियल, ठीक है। मोनार्की, रिपब्लिकन और इंपीरियल, इन तीनों की तारीखें हैं सात सौ तिरपन ईसा पूर्व, पांच सौ नौ ईसा पूर्व और सत्ताईस ईसा पूर्व। ये खत्म होती है पांच सौ नौ ईसा पूर्व पे, ये सत्ताईस पे और ये चार सौ छिहत्तर ईस्वी पे, ठीक है। इसीलिए ये सारी तारीखें बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलो उसके बाद, who were the people who ruled Rome after Latins? वो कौन लोग थे जिन्होंने रोम पे राज किया लैटिन्स के बाद? ठीक है, अब एक स्टोरी सुनाऊंगा इसके बाद, ये आंसर कर दो, फिर इसके बाद एक स्टोरी सुनाता हूं रोम के बसने की। Who were the people who ruled Rome after Latins? चलो आंसर देखें। चलो सी, सी नहीं है इसका आंसर, इसका आंसर है एट्रुस्कन्स वो लोग थे जिन्होंने लैटिन्स के बाद राज किया। अब देखो क्या था, मैं आपको थोड़ी कहानी बताता हूं। सबसे पहले एक जो एक स्टोरी है, हो सकता है माइथोलॉजिकल टेल हो, वो कहानी ये कहती है कि Roman god of war Mars, उनके दो बच्चे हुए, जुड़वा बच्चे, रिमस और रोम्युलस। रिमस और रोम्युलस दोनों जो हैं, दोनों को उनके ही एक चाचा, एक अंकल उनको किडनैप कर लेते हैं। और क्योंकि उनको ये लगता था कि ये बच्चे जब बड़े होंगे तो मार्स की ताकत और ज़्यादा बढ़ जाएगी, तो उन दोनों बच्चों को किडनैप कर लिया उन्होंने, उनके एक चाचा ने। अब उन्होंने अपने नौकर को दे दिया उन बच्चों को, दोनों को, रो, रोम, रोम्युलस और रिमस को। वो दोनों बच्चों को यह कहा गया था कि इनको टाइबर नदी में बहा के मार डालो। अब ये जो नौकर था इसको दया आ गई, इसने क्या किया कि एक टोकरी में रख के इन दोनों बच्चों को बहा दिया टाइबर नदी में। सोचा कि क्या पता ये बच्चे बच जाएं, इस चक्कर में उसने डुबोया नहीं उन्हें, नदी में डुबा के मारा नहीं उन दोनों जुड़वा पैदा हुए बच्चों को, बल्कि एक टोकरी में रख के बहा दिया। ये टोकरी बहते बहते टाइबर नदी में आगे पहुंची, तो आगे एक नदी के किनारे पर एक जो है एक वुल्फ, आप ये कह लो कि एक मादा भेड़िया को वो बच्चे मिल गए। उस मादा भेड़िया के अपने दो बच्चे थे, उनके साथ उसने उन दो बच्चों को भी पाला, उन दोनों बच्चों को दूध पिलाया। ये दोनों बच्चे बड़े हो गए। आगे चल के कहते हैं कि ये दोनों बच्चे आपस में एक दूसरे से लड़ने लगते हैं। जब दोनों कह क्या रहे थे, दोनों ये चाहते थे एक नया शहर बसाना, ये एक माइथोलॉजिकल टेल है। दोनों आपस में लड़ते हैं, जिसमें रोमुलस रिमस को जान से मार देते हैं, और उसके बाद जो शहर वो बसाते हैं तो वो कहलाता है रोम। रोम में पहले लैटिन राजाओं का राज रहा, जिसके पहले राजा थे रोमुलस। जब लैटिन राजाओं का राज खत्म हुआ तो उसके बाद उत्तर से आके एट्रुस्कन्स ने उन पे कब्जा कर लिया, जो पूरे रोम के साम्राज्य पे या रोम के इलाके पे, तो फिर पूरा का पूरा जो है वो फिर एट्रुस्कन्स का कब्जा हुआ उसके बाद। तो इसीलिए रोम पर लैटिन्स के बाद एट्रुस्कन्स ने कब्जा किया, ये आपका सही उत्तर है। ठीक है, next, first set of written laws in Roman history is known as. Roman इतिहास में लिखित कानूनों के पहले सेट को क्या कहा जाता है? Fabian set, hieroglyphics, twelve tables या क्यूनिफॉर्म। अब जिन्होंने कल की क्लास देखी है उसमें से दो शब्दों का मतलब तो आपको पहले ही पता होगा, बाकी बच गए दो ऑप्शन, उसमें से आपको आंसर करना है। जल्दी से करो, जल्दी। First set of written laws in Roman history is known as Fabian set, hieroglyphics, twelve table या क्यूनिफॉर्म। चलो आंसर बहुत सारे बच्चों ने किया है सी, बिल्कुल ठीक है जिन लोगों ने सी आंसर किया ट्वेल्व टेबल्स। अब एक और ऐसा ही आ, सवाल है, फिर दोनों की एक्सप्लेनेशन एक साथ दूंगा।
Twelve tables were written in written laws in Roman history written on clay tablet, white board, bronze tablet या सिल्वर पैलेट। किस पे लिखे गए हैं? ट्वेल्व टेबल्स जो रोमन इतिहास है, है तो उनको किस चीज पे लिखा गया है? क्ले की टैबलेट पर लिखा गया है, व्हाइट बोर्ड पर लिखा गया है, कांस्य गोली पर लिखा गया है या फिर सिल्वर पैलेट पर लिखा गया है? चलो ठीक है, सी। तो इसका आंसर है सी, ब्रॉन्ज टैबलेट पे लिखा गया। अब देखो ट्वेल्व टेबल्स, जब कहते हैं कि कुछ आ, आ, दो वर्ग थे मुख्यतः, तीन वर्ग थे रोम में। रोमन रिपब्लिक जब हुआ करता था, जब लोग अपने शासकों को चुनते थे तो तीन वर्ग थे समाज में रोमन रिपब्लिक के अंदर। एक था पैट्रिशियन, जो थे सबसे उच्च समाज के लोग, जो सबसे ज्यादा रसूखदार लोग, जिनके पास पैसा है, समृद्ध परिवारों के लोग। उसके बाद फिर आते थे आम लोग, प्लीबियन परिवारों के लोग, और उसके बाद सबसे नीचे स्लेव। स्लेव वो लोग थे या गुलाम वो लोग थे जो जिन इलाकों पे रोमन्स हमला करते थे और उन इलाकों को जीत लेते थे, उन वहां के लोगों को अपना स्लेव बना लेते थे, गुलाम। ठीक है, तो तीन वर्ग थे, पेट्रिशियन, प्लीबियन और स्लेव। पेट्रिशियन सारी व्यवस्था को चलाते थे। सेनेट जो चुने जाते थे वो भी उन्हीं के लोग थे, तीन सौ लोग जो चुने जाते थे जो सरकार और व्यवस्था को चलाते थे। लेकिन एक समय ऐसा आया जब प्लेबियंस ने यह फैसला कर लिया कि भाई हम शहर छोड़ के चले जाएंगे, इन्होंने हमें दुखी कर रखा है, पैट्रिशियन ने अपने हिसाब से कानून बनाते हैं और सारे टैक्स जो है वो प्लीबियन लोगों पे ला, लादे जाते हैं और वो परेशानी झेलते हैं। तो पैट्रिशियन से परेशान होकर ये लोग चले गए। फिर फैसला हुआ प्लीबियंस को वापस लाने का, क्योंकि अगर प्लीबियन आम लोग वहां पे नहीं रहेंगे तो इमारतें कौन बनाएगा, जंग कौन लड़ेगा, बहुत सारे काम कौन करेगा, तो इसलिए प्लीबियन लोगों को वापस बुलाया गया। प्लीबियन लोग वापस आए और फिर लिखित कानून बनाए गए, क्या, जिन्हें कहा गया ट्वेल्व टेबल। तो प्लीबियंस के प्रेशर में आकर जो है कुछ नए कानून बनाए गए जिन्हें ट्वेल्व टेबल्स के रूप में कहा गया। इसमें हर चीज को लेकर कानून था, प्रॉपर्टी को लेके, क्राइम को लेके, फैमिली को, चोरी को लेके, और कैसे आ, किसी को संपत्ति मिलेगी उससे, और ये रिटर्न फॉर्म में डाल लिखे गए थे और ब्रॉन्ज टैबलेट के ऊपर लिखे गए थे, और बारह इसमें लाइंस थी जिसकी वजह से इन्हें ट्वेल्व टेबल्स कहा जाता है। ठीक है जी, तो ट्वेल्व टेबल्स इसे कहते हैं। आगे, which of these was not a member of first triumvirate of Rome? इनमें से कौन रोम की पहली ट्रायम्वरेट या विजय गाथा का हिस्सा नहीं है? पहले ट्रायम्वरेट कहते हैं, ठीक है, जिसमें जो पहले तीन विजयी राजा उसका हिस्सा नहीं है। जूलियस सीजर, पोम्पे, क्रेसस या ऑक्टेवियन। फर्स्ट ट्रायम्वरेट का हिस्सा कौन नहीं है? जूलियस सीजर, पोम्पे, क्रेसस या ऑक्टेवियन।
चलो डी, तो आंसर इसका है डी। देखो देखे देखो जो तीन, जो पहले तीन, जो फर्स्ट ट्रायम्वरेट था उसके राजा थे जूलियस सीजर, पॉम्पे और क्रेसस। जो दूसरा ट्रायम्वरेट फिर जो जो आया आ, ये कह लो कि उसके बाद इंपीरियल फेज में, उसमें तीन राजा थे, ऑक्टेवियन, लेपिडस और मार्को एंटोनियो। तो पहले ट्रायम्वरेट में ये तीन थे और दूसरे में ये तीन थे। तो यहां पे जो नाम लिखा है कि फर्स्ट में कौन नहीं था, तो ऑक्टेवियन दूसरे ट्रायम्वरेट से था इसलिए वो नहीं था। तो ये आंसर इसमें क्या होगा, ऑक्टेवियन। ये पहले में था, ये भी था और ये भी था, लेकिन जो नहीं था वो ऑक्टेवियन था, क्योंकि नॉट पूछा गया तो आंसर इसमें ये आएगा। ठीक है, आगे, who was the Carthaginian general against the Roman Republic in Second Punic War? द्वितीय प्यूनिक युद्ध में रोमन गणराज्य के खिलाफ कार्थेजियन जनरल कौन था? रिमस, रोमुलस, अकिलिस या हनीबल? अब फिर मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा इसके बाद, जल्दी से देखो। Who was the Carthaginian general against Roman Republic in Second Punic War? शुरू में मैंने आपको बताया था कि प्यूनिक युद्ध रोमन रिपब्लिक और कार्थेनियन साम्राज्य के बीच में हुआ था। समुद्र के दो तरफ दो साम्राज्य थे, उत्तर में रोमन रिपब्लिक, दक्षिण में जो है वो था कार्थेनियन साम्राज्य। बीच में भूमध्य सागर और उन दोनों के बीच में युद्ध हुआ। तीन युद्ध हुए थे और दूसरे प्यूनिक युद्ध में उनका जनरल कौन था उनकी तरफ से, आप ये बताओ, कार्थेनियंस की तरफ से रोमन्स के खिलाफ जो लड़ रहा था। चलो, तो आंसर है हनीबल। ठीक है, तो इसका आंसर है हनीबल। हनीबल, अब मैं आपको बता देता हूं हुआ क्या कि जो पहला युद्ध था उसमें एक चीज हुई कि रोमन्स ने सिसिली को जीत लिया। फिर कार्थेनियंस के अंदर ना ये जुनून जाग उठा कि वो किसी भी तरीके से अपने इलाकों को वापस जीतेंगे। कार्थेनियंस ने युद्ध की तैयारी की। एक उनके जनरल हुआ करते थे हमलिकार। हमलिकार ने अपने एक बेटे को बड़ी ट्रेनिंग दी। उस बेटे का नाम था हनीबल। इतनी ट्रेनिंग दी गई थी कि किसी भी कीमत पे हमें रोमन्स को हराना ही हराना है। हनीबल बहुत अच्छा ट्रेंड जनरल था। युद्ध शुरू हुआ दूसरा प्यूनिक युद्ध, जिसमें कार्थेनियंस ने हमला किया वापस सिसिली को जीतने के लिए, लेकिन शुरू में ही हमलिकार मारा गया। हमलिकार के मारे जाने के बाद फिर उनका बेटा हनीबल युद्ध में कूदा। ये कार्थेनियन जनरल था। हनीबल ने बड़ी बहादुरी से युद्ध लड़ा, लेकिन जो व्यवस्था थी, जो शायद रोमन्स की। रोमन्स करते क्या थे कि अपना युद्ध में जो भी जीतते थे अपने लोगों में बराबरी से वो लूट बांटी जाती थी, इसलिए रोमन्स बड़े मोटिवेटेड थे और व्यवस्थित तरीके से लड़ते थे। कार्थेनियंस उतने व्यवस्थित तरीके से नहीं लड़ते थे, चाहे उनका जनरल बड़ा काबिल था, लड़ने की बड़ी शैली सीख के आया था, लेकिन रोमन संख्या बल में भी ज्यादा थे और, और कई वजहों से आसानी से रोमन्स जीत गए, हनीबल की हार हुई थी। तो हनीबल वो जनरल था जो सेकंड प्यूनिक वॉर में मौजूद था। दूसरा अगला question, who was the one who is known to have killed Julius Caesar? Julius Caesar को मौत के घाट उतारने वाले व्यक्ति का क्या नाम था? स्पार्टकस, ब्रूटस, अकिलिस या हनीबल? जूलियस सीजर को मारने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? जल्दी से बताओ। जूलियस सीजर को मारने वाले व्यक्ति का क्या नाम था? बिल्कुल सही सुमन, ब्रूटस। ब्रूटस उसका नाम था। ये देखो, एक बड़ी, ये बड़ी प्रसिद्ध कहानी है। Julius Caesar, Julius Caesar Roman Republic के आखिरी, आप ये कह लो, डिक्टेटर थे। चवालीस बीसी में इन्होंने क्या किया था, डिक्टेटर क्या बने ये, हुआ क्या था, एक सेनेट की व्यवस्था थी, सेनेट चुना जाता था, आ, सेनेट जो चुने जाते थे वो जो समृद्ध परिवारों में से चुने जाते थे। लेकिन क्या हुआ कि एक जनरल जिसका नाम जूलियस सीजर था, उसने धीरे-धीरे इतनी ताकत जुटा ली कि सेनेट उसके सामने कमजोर पड़ गया। उसने सेनेट के खिलाफ एक युद्ध भी लड़ा और आखिरकार उनको हरा के ताकत अपने हाथ में ले ली। लेकिन उसको फिर भी सेनेट के कहे अनुसार काम करना था। लेकिन फिर भी आखिर में हुआ क्या कि जूलियस सीजर अपनी मनमानी करने लगा, ना सेनेट की सुनता था, ना पैट्रिशियन की, ना प्लेबियन, किसी की नहीं सुनता था, अपने हिसाब से चलाने लगा, डिक्टेटर बन गया, अपने हिसाब से सब कुछ करने लगा। फिर उसके खिलाफ साजिशें की सेनेटर्स ने, तब वो साजिश होती है और उनका सबसे करीबी दोस्त ब्रूटस जो है वो हत्या करता है किसकी, जूलियस सीजर की। एक विलियम शेक्सपियर का बड़ा ही ऐतिहासिक प्ले है जूलियस सीजर पे, उसका अंत जो होता है, उसका आखिरी सीन ये है कि जूलियस सीजर के सीने में खंजर घोंपता है ब्रूटस, और जूलियस सीजर के मुंह से यह निकलता है कि तुम भी ब्रूटस, यानी एट टू ब्रूटस, एक शब्द था एट टू ब्रूटस, जिसका मतलब था कि ब्रूटस तुम भी इन लोगों के साथ मिल गए, तुमने भी मेरी जान लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी, मतलब वो सारे लोग उनके दुश्मन हो गए थे और सिर्फ उन्हें जिससे उम्मीद थी जो दूसरी तरफ कभी नहीं जाएगा वो ब्रूटस ही था, लेकिन ब्रूटस ही निकला जिसने उनके सीने में खंजर घोपा। ठीक है, तो ये था सीन और ब्रूटस उनका दोस्त जिन्होंने जूलियस सीजर को मारा था। Next, who was the king who proclaimed Christianity as the official religion in Rome? वो कौन से राजा थे जिन्होंने ईसाई धर्म को राजकीय धर्म या आधिकारिक धर्म घोषित किया रोम का? ठीक है, तो आपको बताना ऑक्टेवियन, जूलियस सीजर, अकिलिस या थियोडोसियस। चलो आखिरी सवाल है ये आज का, ठीक है। तो वो कौन से राजा थे जिन्होंने क्रिश्चियनिटी को ऑफिशियल रिलीजन घोषित किया था रोम में? चलो डी, थियोडोसियस, बिल्कुल ठीक है। थियोडोसियस जो थे इन्होंने क्रिश्चियनिटी को ऑफिशियल रिलीजन घोषित किया था तीन सौ तेरह, तीन सौ अस्सी एडी में, ठीक है। अब क्या था कि एक इंस्क्रिप्शन मिलता है पुराना जिसमें पता चलता है कि भाई इन्होंने क्या किया कि इन्होंने ये रोम का जो है ऑफिशियल रिलीजन घोषित कर दिया, किसको? क्रिश्चियनिटी को। तो थियोडोसियस वो राजा थे, ये ध्यान रखना। अब एक बात ध्यान रखना, नेक्स्ट मंडे फिर से क्लास होगी, उसमें भी मैं रोमन साम्राज्य के, ग्रीक साम्राज्य के क्वेश्चंस डालूंगा, ठीक है। तो उस दिन भी आपको ये क्लास ज्वाइन करनी है, ठीक है। मंडे को एक बजे फिर से हम ज्वाइन करेंगे और वहां पर भी उस पूरे वीक में मैं Chinese civilization, Egyptian, Greek, Indus valley, इनके ही सवाल डिस्कस करूंगा। क्यों? क्योंकि ये वाली यूनिट मुझे लगता है बच्चों की सबसे कम प्रिपेयर्ड है, सबसे कम उसके बारे में जो है बच्चों ने पढ़ा होता है, और इसको हम पूरा अच्छे से पूरा खंगाल लेंगे, कुछ भी सवाल इसमें से छोड़ेंगे नहीं, ये सारे टॉपिक्स हम बिल्कुल बारीकी से तय कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम एएमसी पे चलेंगे। अभी हमारे पास समय है, भगवान की दया से पेपर अभी थोड़ा सा इतनी जल्दी शुरुआती डेट्स में नहीं है, तो हम काफी समय हमारे पास, हम अच्छी खासी प्रैक्टिस कर लेंगे उस दौर में, ठीक है। पर आप लोगों ने क्या करना है, लगातार जितने भी सेशंस होंगे वो अटेंड करने हैं। जितनी अच्छी एमसीक्यू प्रैक्टिस आप कर लोगे उतना ही अच्छा आपका पेपर जाएगा, ये हमारा अनुमान है। और पैटर्न पुराने पेपर से बिल्कुल कॉपी करने की कोशिश मत करना, मैं आपको फिर से चेता रहा हूं, वैसा पैटर्न नहीं आने वाला। बदलाव जरूर होगा और जो बदलाव होगा उससे कहीं चौंक ना जाना, इसीलिए हम हर तरीके के क्वेश्चन डिफिकल्टी लेवल के साथ आपको सब कराएंगे, आपको हर तरीके के क्वेश्चंस के लिए तैयार रहना है, ठीक है। चलो, ये तो इस world civilization वाले पार्ट से बहुत ज्यादा डिफिकल्ट स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चन नहीं बनेंगे, इस वाले पार्ट से नहीं बनेंगे, लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री से आप मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चन देखोगे, हो सकता है एंशिएंट और मेडिवल से भी देखो, तो आपने वो वाले पार्ट को अच्छा कर लेना है, क्योंकि वो यार वो ऐसा है, उसमें आसान सवाल अब नहीं आएंगे, वो हो गया जितना आसान सवाल दे सकते थे उन्होंने दे दिए। अब जो पेपर आएगा उसमें वो डिफिकल्टी लेवल को बढ़ाएंगे मल्टीपल स्टेटमेंट्स का यूज करके। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि उस पार्ट में भी ऐसा ही होगा, नहीं। पिछली बार टोटल पेपर में पंद्रह प्रतिशत क्वेश्चन ऐसे थे जिनमें मल्टीपल स्टेटमेंट थी। अब की बार ये नंबर बढ़ के चालीस से पचास परसेंट तक पहुंच सकता है मल्टीपल स्टेटमेंट्स वाला। आप सिंगल स्टेटमेंट्स वाले ही अगर तैयार कर रहे हो तो ये सोच के जाना कि हो सकता है सिंगल स्टेटमेंट वाला पैटर्न अब की बार बिल्कुल तब्दील हो जाए और सारा मल्टीपल स्टेटमेंट आ जाए और पचास से साठ प्रतिशत तक पहुंच जाए आपका मल्टीपल स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन। तो अपने आप को तैयार करके जाना है, हमने वो सारी प्रैक्टिस कर लेनी है। आसान आसान तो आपने अब तक कर ही लिए होंगे ना, डिफिकल्टी लेवल को बढ़ा लो थोड़ा सा। आसान आ गया तो वो तो हो ही जाएगा, अगर डिफिकल्ट आ गया तब तब क्या करेंगे, ठीक है। तो हमने उस पॉसिबल सिचुएशन को देख के सारे क्वेश्चंस को करना है। चलो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे। जय भारत, जय हिंद।